मैं आपके अपने चैनल Harit Krishi Coaching क्लासेस में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग पशुपालन के 50 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न पढ़ेंगे जो बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें। अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। चलिए हम लोग क्वेश्चन पढ़ते हैं।
पहला क्वेश्चन आपका, बकरी का गुणसूत्र संख्या कितना होता है? तो बकरी का गुणसूत्र संख्या होता है साठ। कितना होता है आपका बकरी का गुणसूत्र संख्या? साठ होता है। अगला, भेड़ का गुणसूत्र संख्या कितना होता है? तो भेड़ का गुणसूत्र संख्या होता है आपका चौवन। कितना होता है? चौवन, फिफ्टी फोर। अगला क्वेश्चन, प्रजनन से संबंधित हार्मोन कौन सा है? तो प्रजनन से संबंधित आपका हार्मोन है एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन। अगला क्वेश्चन, केंद्रीय भेड़ तथा ऊन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो केंद्रीय भेड़ तथा ऊन अनुसंधान संस्थान आपका अविका नगर में स्थित है। कहाँ स्थित है? अविका नगर में। अगला क्वेश्चन, वह कौन सा रोग है जिसमें शरीर का तापक्रम कम हो जाता है? तो मिल्क फीवर। वह रोग कौन सा है? Milk fever. मिल्क फीवर रोग पशु को हो जाने से उसके शरीर का तापक्रम कम हो जाता है। अगला क्वेश्चन, बकरी की गर्भावस्था कितने दिन की होती है? तो बकरी की गर्भावस्था होती है एक सौ पचास दिनों की। कितने दिनों की होती है? एक सौ पचास दिनों की। अगला क्वेश्चन, मुर्गी में पाचन क्रिया प्रारंभ होती है। तो मुर्गी में पाचन क्रिया कहाँ से प्रारंभ होती है? क्रॉप से। कहाँ से होती है? क्रॉप से। अगला क्वेश्चन, बकरी किस नस्ल, बकरी की किस नस्ल को जर्सी कहा जाता है? तो बकरी की एल्गो न्यूबियन जो नस्ल है उसको जर्सी कहा जाता है। एल्गो न्यूबियन नस्ल को जर्सी कहा जाता है। अगला, दूध की रानी कही जाती है। तो बकरी की कौन सी नस्ल है जिसको दूध की रानी कहा जाता है? सानेन को। किसको कहा जाता है? सानेन को। अगला क्वेश्चन, जली भैंस में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? तो जली भैंस में गुणसूत्र की संख्या फिफ्टी होती है। जली भैंस में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? फिफ्टी होती है। अगला क्वेश्चन, भारत में भैंस की कुल कितनी मान्यता प्राप्त नस्लें हैं? तो भारत में भैंस की सोलह मान्यता प्राप्त नस्लें हैं। कितनी है? सोलह, सिक्सटीन। भारत में भैंस की कितनी मान्यता प्राप्त नस्लें हैं? सोलह। अगला, भारत में गाय की कुल कितनी मान्यता प्राप्त नस्लें हैं? तो भारत में गाय की अट्ठाईस, ट्वेंटी एट मान्यता प्राप्त नस्लें हैं। अगला क्वेश्चन, गाय की कौन सी नस्ल नस्ल सर्वाधिक सुंदर व आकर्षक होती है? तो गाय में की जो नस्ल है आयर सायर जो है सबसे सुंदर और आकर्षक होती है। विश्व में सर्वाधिक कौन सा पशु पाया जाता है? विश्व में कौन सा सर्वाधिक पशु पाया जाता है? गाय। गाय सर्वाधिक पाया जाता है विश्व में। अगला, थार पार्कर व होलिस्टीन फ्रीजियन के संस्करण से तैयार गाय की नस्ल कौन सी है? तो होलिस्टीन फ्रीजियन व थार पारकर व होलिस्टीन फ्रीजन के क्रॉस से जो गाय की नस्ल है वो कर्ण फ्रिज है। कौन सी? कर्ण फ्रिज है। अगला क्वेश्चन, भैंस का गर्भकाल कितने दिनों का होता है? तो भैंस का गर्भकाल होता है तीन सौ दस दिनों का। कितने दिनों का होता है? तीन सौ दस दिनों का। गाय का गर्भकाल कितने दिनों का होता है? तो गाय का गर्भकाल आपका होता है दो सौ बयासी दिन का। कितने दिन का होता है? दो सौ बयासी दिन का। बकरी का दूध किस प्रकृति का होता है? बकरी का दूध हल्का क्षारीय प्रकृति का होता है। कैसा होता है? बकरी का दूध हल्का क्षारीय होता है। अगला क्वेश्चन, पशु बीमा स्कीम कब शुरू हुआ था? तो पशु बीमा स्कीम आपका शुरू हुआ था उन्नीस सौ चौहत्तर में। पशु बीमा स्कीम कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ चौहत्तर में। अगला क्वेश्चन, भारत में सर्वप्रथम कृत्रिम गर्भाधान कार्य किसने प्रारंभ किया था? तो डॉक्टर संपत कुमार ने कृत्रिम गर्भाधान कार्य प्रारंभ किया था भारत में। अगला क्वेश्चन, भारत में कृत्रिम गर्भाधान किस वर्ष शुरू किया गया? तो उन्नीस सौ उनतालीस में। किस वर्ष शुरू किया गया? उन्नीस सौ उनतालीस में, पैलेस डेयरी फार्म मैसूर में। अगला क्वेश्चन, विश्व की सर्वश्रेष्ठ भैंस की नस्ल कौन सी है? तो विश्व की सर्वश्रेष्ठ भैंस की नस्ल है मुर्रा। कौन सी? मुर्रा। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में भैंस नस्ल सुधार प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? तो आपका है श्री गंगानगर में। कहाँ है? श्री गंगानगर में। राजस्थान में भैंस नस्ल सुधार प्रजनन केंद्र कहाँ है? श्री गंगानगर में। अगला क्वेश्चन, थार पारकर गाय का पशु प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? तो थार पारकर गाय का पशु प्रजनन केंद्र है आपका सूरतगढ़ में। कहाँ है? सूरतगढ़ में। अगला क्वेश्चन, राठी गाय का प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? तो राठी गाय का प्रजनन केंद्र आपका स्थित है हनुमान हनुमानगढ़ में। कहाँ स्थित है? हनुमानगढ़ में। अगला क्वेश्चन, गाय के बयाने के कितने समय पूर्व दूध निकालना बंद कर देना चाहिए? तो साठ दिन पहले। कितने दिन पहले? साठ दिन पहले। गाय के बयाने के साठ दिन पहले दूध निकालना बंद कर देना चाहिए। अगला क्वेश्चन, गाय में रूमेन किस तरफ पाया जाता है? तो गाय में रूमेन आपका बाएं तरफ पाया जाता है। गाय में रूमेन किस तरफ पाया जाता है? बाएं तरफ पाया जाता है। अगला क्वेश्चन, मालपुरा व बीकानेरी के संस्करण से तैयार की गई भेड़ की नस्ल? तो बीकानेरी और मालपुरा व बीकानेरी के क्रॉस से जो तैयार की नस्ल है वो है हिसारडेल। कौन सी? हिसारडेल। अगला क्वेश्चन, बोझा ढोने हेतु गाय की सर्वाधिक उपयुक्त नस्ल कौन सी है? तो बोझा ढोने के लिए नागौरी नस्ल की जो गाय है वो सर्वाधिक उपयुक्त होती है। अगला क्वेश्चन, गाय की किस नस्ल का दूध मीठा होता है? तो साहिवाल गाय की नस्ल का दूध जो है मीठा होता है। अगला क्वेश्चन, केंद्रीय ऊन मंडी कहाँ स्थित है? तो केंद्रीय ऊन मंडी आपका बीकानेर में स्थित है। कहाँ स्थित है? बीकानेर में स्थित है। अगला क्वेश्चन, एक बछड़े का प्रतिदिन औसत भार कितना बढ़ता है? तो एक बछड़े का प्रतिदिन औसत भार बढ़ता है 400 से 500 ग्राम। कितना बढ़ता है? 400 से 500 ग्राम। अगला क्वेश्चन, ऑक्सीटोसिन हार्मोन का प्रभाव कितने समय तक रहता है? तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स का प्रभाव पाँच मिनट तक रहता है। कितने मिनट तक रहता है? पाँच मिनट तक रहता है। अगला क्वेश्चन, भारत की सर्वाधिक दूध देने वाली गाय की नस्ल है? तो भारत की सर्वाधिक दूध देने वाली गाय की नस्ल कौन सी है? साहिवाल। कौन सी है? साहिवाल। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी गाय की नस्ल भारत में सर्वाधिक भारी है? तो भारत में पूछा जा रहा है तो सबसे भारी नस्ल है कांकरेज। कौन सी? कांकरेज। निम्न में से गाय की कौन सी नस्ल विश्व में सर्व सबसे भारी है? तो वह आपका होलिस्टीन फ्रीजियन। कौन सी है? होलिस्टीन फ्रीजियन। अगर भारत में पूछे सबसे भारी नस्ल तो कांकरेज, और विश्व में बात हो वर्ल्ड में तो होलिस्टीन फ्रीजियन। अगला क्वेश्चन, गाय और भैंस की औसत आयु कितनी होती है? गाय और भैंस की औसत आयु होती है बाईस वर्ष। कितनी होती है? बाईस वर्ष। अगला क्वेश्चन, निम्न में से गाय की सबसे पुरानी नस्ल है? तो निम्न में से आपको बताना है तो कौन है? लाल सिंधी जो है गाय सबसे पुरानी नस्ल है, गाय की सबसे पुरानी नस्ल है। इलिचपुरी नाम से कौन सी भैंस जानी जाती है? तो इलिचपुरी नाम से कौन सी भैंस जानी जाती है? नागपुरी भैंस इलिचपुरी नाम से जानी जाती है। अगला क्वेश्चन, भैंस में गर्मी के लक्षण कब दिखाई देते हैं? तो भैंस में गर्मी के लक्षण रात में दिखाई देते हैं। कब दिखाई देते हैं? रात में दिखाई देते हैं। अगला क्वेश्चन, केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान आपका स्थित है इज्जत नगर में। कहाँ स्थित है? इज्जत नगर में। अगला क्वेश्चन, हे में पाचन क्षमता कितने प्रतिशत होती है? तो हे में पाचन क्षमता होती है आपकी पैंतालीस प्रतिशत। कितने प्रतिशत होती है? पैंतालीस प्रतिशत। अगला, हे में कितने प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है? तो हे में दस परसेंट प्रोटीन पाई जाती है। और हे आप लोग को पता है कि सूखा चारे के रूप में हम लोग उसको संरक्षित करते हैं।
हे में कितने प्रतिशत शुष्क पदार्थ की मात्रा होती है? तो हे में शुष्क पदार्थ की मात्रा होती है पचासी प्रतिशत। कितने प्रतिशत होती है? पचासी प्रतिशत। अगला क्वेश्चन, हे में कितने प्रतिशत तक नमी पाई जाती है? तो हे में नमी जो पाई जाती है आपकी कितने प्रतिशत तक पाई जा पाई जाती है? पंद्रह परसेंट, पंद्रह से बीस परसेंट। तो इसमें पंद्रह जो है आपका ऑप्शन सही है, पहला पंद्रह परसेंट सही है। तो हे में नमी का परसेंट कितना होता है? पंद्रह परसेंट। अगला क्वेश्चन, पशु चौबीस घंटे में कितने घंटे जुगाली करती है? तो पशु जो है चौबीस घंटे में कितने घंटे जुगाली करती है? आठ घंटे। कितने घंटे? आठ घंटे। अगला क्वेश्चन, भारत में बकरी की कुल कितनी मान्यता प्राप्त नस्लें हैं? तो भारत में कितनी है? थर्टी फोर, चौंतीस। अगला, भदावरी भैंस के दूध में वसा का प्रतिशत होता है, कितना होता है? भदावरी भैंस के दूध में वसा का प्रतिशत कितना होता है? तो होता है तेरह प्रतिशत। कितना होता है? तेरह प्रतिशत। अगला क्वेश्चन, भारत में कुल पशु में से बकरी का प्रतिशत है। तो भारत में टोटल पशु में बकरी का परसेंटेज होता है छब्बीस दशमलव जीरो चार। कितना होता है? छब्बीस दशमलव जीरो चार। अगला क्वेश्चन, गोट ऑफ सिटी कौन सी नस्ल की बकरी को कहा जाता है? गोट ऑफ सिटी कौन सी बकरी की नस्ल को कहा जाता है? बरबरी को। बरबरी बकरी को गोट ऑफ सिटी कहा जाता है।
मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है वीडियो तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।